भारतिय युवा कॉंग्रेस वाद विवाद प्रतियोगिता यंग इंडिया के बोल का आयोजन करने जा रही है जिसकी शुरुवात वर्तमान में तीन राज्यों हिमाचल, छतिसगड और बिहार से की जा रही है कारेक्रम के बारे में विस्तिर जानकारी देने के उदेशय से कॉंग्रेस मुख्याले राजीव भवन में पत्रकार वारता का आयोजन किया गया जसमें महीला कॉंग्रेस की प्रतियोगिता का आयोजन करने जा रही है इस प्रतियोगिता के माध्यम से युवा सारवजनिक रूप से बोलने की प्रतीभा के कौशल का प्रदर्शन कर पाएंगे युवा प्रतीभाओं को मंच प्रदान करने के उदेशय से इस प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है प्रतियोगिता को वर्तमान में तीन राज्यों, हिमाचर प्रदेश, 36 गड़ और बिहार में शुरू किया जा रहा है मीडिया से बाचीत के दौरान महिला कॉंग्रेस की प्रदेशा अध्यक्ष जैनब चंदेल ने कहा कि इस प्रतियोगिता में अठ्ठा से 35 वर्ष के कोई भी युवाब भाग ले सकते हैं इसके अलावा उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस विभिन कारेक्रमों के माध्यम से लोगों को अपने साथ जोडने की कोशिश कर रही है साथ ही उन्होंने कहा कि भाजपा की जन विरोधी नीतियों के खिलाफ भी कॉंग्रेस लगातार आवाज उठा रही है कोई भी बच्चा इसमें पाटिस्पेट कर सकता है और इन्होंने पांच इसमें टॉपिक्स दिये हैं जिन पे वो बच्चे अपनी वाद विभाद हमने प्रतियोगिता रखी वी है तो इसका में मकसद यह है कि हमारा जो यंग जेनरेशन है वो देश की समस्याओं के बारे में भी मुकर रूप से अपनी पाटिस्पेशन कर सके यह में मकसद है भारतिय युवा कॉंग्रेस मीडिया विभा की टीम के सदस से शान खार ने कहा कि देश के मुद्धों पर युवा क्या सोचता है इस उदेश से इस वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है उन्होंने कहा कि प्रतियोगिता जिलावा राज्यस्तर पर आयोजित की जाएगी साथी प्रतियोगिता में प्रतम दुतिय और तृतिय स्थान पर रहने वाले प्रतिभाग्यों को सम्मानित किया जाएगा उन्होंने कहा कि प्रतियोगिता में भाग लेने के इच्छुक युवाओं को ओनलाइन आवेधन करना होगा और सामाजिक मुद्दे जैसे युवाओं का राजनीती में महत्तो, सच्चा राष्ट्रबाद, आर्थिक मंदी, किसानों की समस्याएं और महिला सशक्तिकरन सहित अन्य महत्तो, पूर्ण विश्यों पर दो मिनट का वीडियो बना कर आवेधन कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए 30 सितंबर तक आवेधन किये जा सकते हैं। हिमाचर प्रदेश और 36 जरुगा चेहन किया गया है, तो आज हमने इस कारिकरम का लॉंचिंग किया है, और सारवजनिक कारिकरम है, 18-35 साल की कोई भी यूवा और यूवतिस में भाग ले सकते हैं। इसके लिए हमने प्राइज भी तई किये हैं, उनको एवोट भी मिलेग उनको स्मृति चिंग भी मिलेगा और आगे की राधनिती के लिए उनको एक सर्टिफिकेट भी मिलेगा, ताकि वो कहीं भी जाएं तो बता सके कि उन्होंने इस प्रत्योगता में भाग लिया था।